नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल Ayurvedic upchar में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं लहसुन के स्वास्थ्य लाभों के बारे में। लहसुन एक कमाल की औषधि है, लेकिन इसके प्रयोग से क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं ये इस वीडियो में पूर्णतः। सबसे पहले तो वेट लॉस की समस्या सभी को रहती है, जिसके लिए ये बेस्ट औषधियों में से एक है। कैसे इस्तेमाल करना है तो लहसुन में जीरा, सौंफ और सेंधा नमक मिला करके सुबह शाम खाली पेट सेवन करना चाहिए, इससे वजन कंट्रोल करने में मदद मिलती है। इसके अलावा अभी सर्दियों का मौसम हो रहा है, इसमें सर्दी जुकाम की समस्या होती रहती है। ऐसे में लहसुन में मौजूद वोल्टाइल ऑयल की गंध बॉडी में गर्मी पैदा करती है, इससे सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम दूर होती है, तो इसका प्रयोग करें और लाभ प्राप्त करें। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए रोज सुबह लहसुन की दो कलियां खाइए, इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, जिसकी वजह से हार्टअटैक की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। दुनिया में आप सभी जानते हैं सबसे ज़्यादा किसी बीमारी से लोग मरते हैं तो वो है हार्टअटैक, और हार्टअटैक का बहुत गहरा संबंध है आपके ब्लड प्रेशर से। तो ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने के लिए सुबह सुबह दो कली कच्चे लहसुन का सेवन जरूर कीजिए, चबा करके आपको लाभ मिलेगा। इसके अलावा अगर किसी को बाल झड़ने की समस्या है तो लहसुन की पाँच से छः कलियों को सरसों के तेल में अच्छे से पकाइए जब तक ये काली न हो जाए। इसके बाद इसे ठंडा करके सिर की मालिश कीजिए, इससे बालों का झड़ना बंद हो जाएगा। अगर किसी को फीवर है यानी कि बुखार है तो लहसुन की तीन से चार कलियों को पीस करके शहद में मिला लेना चाहिए, इसे खाने से फीवर कम होता है। इसके अलावा हार्ट के लिए काफ़ी अच्छी औषधि है ये। जी हाँ, लहसुन की गंध से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है, इससे हार्ट डिजीज का खतरा टलता है, इसीलिए इसका सेवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा जोड़ों के दर्द के लिए सरसों के तेल में लहसुन अजवाइन के साथ लौंग मिला करके गर्म कर लेना चाहिए, इससे जोड़ों के मालिश करने से राहत मिलती रहती है। जोड़ों के दर्द को दूर करने के लिए ये बेस्ट औषधियों में से एक है। इसके अलावा डाइजेशन को बेहतर करने के लिए भी ये बहुत अच्छी औषधि है। रोज सुबह खाली पेट लहसुन की तीन कलियां खाने से डाइजेशन आपका ठीक रहता है और भूख बढ़ती है, पेट में गैस की समस्या नहीं होती है, तो इसलिए लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। अलग-अलग तरीका भी हमने बता दिया कि कौन सी बीमारी को दूर करना है तो आपको कैसे लहसुन का इस्तेमाल करना चाहिए। फिलहाल आज की ये वीडियो रही, ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। आपका एक प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत से लोगों को लाभान्वित कर सकता है, सो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।